College admission for the session of 2022 से लेकर 2023 के एडमिशन प्रोसेस जल्द ही शुरू होने वाले हैं और सभी स्टूडेंट इस रेस में शामिल होने वाले हैं। बट CUET जो कि Central University Entrance Test applicable हो गया है इस बार, तो सभी स्टूडेंट को आने वाले एप्लीकेशन फॉर्म के टाइम पे, जैसे कि हमें पता भी है कि सेकेंड ऑफ अप्रैल 2022 को आपको CUET के बेस पे जितनी भी सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ हैं इनका रजिस्ट्रेशन एप्लीकेशन फॉर्म आपको देखने को मिलेगा। तो आपको ये पता होना चाहिए कि कौन सी बेस्ट University है अंडर CUET और आपको किस Central University में एडमिशन लेना चाहिए to make your career brighter. तो इससे पहले कि आप एप्लीकेशन फॉर्म फिल करने में कुछ गड़बड़ी करो, तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना, ताकि आपका जो एक करियर डिसाइड होगा वो आपकी एक University के बेसिस पे डिसाइड होगा, तो आप उस University को चूज करने में कोई गलती ना करो। तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना, और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करो, बेल आइकन प्रेस करो, ताकि हम इसी तरह से जुड़े रह सकें। तो चलिए शुरू करते हैं। सो फ्रेंड्स, बेस्ट University का टैग हमारे प्रेसिडेंट खुद देते हैं एनआईआरएफ रैंकिंग के अकॉर्डिंग। एनआईआरएफ रैंकिंग क्या होती है? नेशनल इंस्टीट्यूट रैंकिंग फ्रेमवर्क 2021 की आ चुकी है। सो आपको जस्ट बेसिकली गूगल पे जाना है, सर्च करना है एनआईआरएफ रैंकिंग, और आपको वहां पे काफी सारी University के पोर्टल्स दिख जाएंगे। तो University को देखना है कि कौन सी University जो कि सेंट्रल है प्लस वो टॉप रैंक पर है इंडिया में। तो जैसे कि आप अपने डिस्प्ले पे भी देख सकते हो, Jnu आपके नंबर वन पर है, साथ ही बीएचयू है, बनारस हिंदू University जो कि यूपी में लोकेटेड है, Jnu आपकी दिल्ली में लोकेटेड है, फिर जामिया है, जामिया मिलिया इस्लामिया University जो कि दिल्ली में लोकेटेड है, अलीगढ़ मुस्लिम University जो कि उत्तर प्रदेश यूपी में लोकेटेड है, और finally Delhi University. So friends, ये यूनिवर्सिटीज़ हैं जो काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर हैं। आपने इनकी University की रैंक देखी, जैसे कि Jnu जो है वो ऑल इंडिया सेकंड रैंक पे है, BHU all India third rank पर है, जामिया आपका ऑल इंडिया सिक्स्थ रैंक पे है, और अलीगढ़ मुस्लिम University जैसे है, और Delhi University आपकी इलेवेंथ रैंक पर है। तो ये बड़ी सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ हैं, इनमें आप एडमिशन ले सकते हो और इनमें से ही किसी एक में आपको एडमिशन लेना चाहिए अंडर CUET। लेकिन काफ़ी सारे स्टूडेंट कंफ्यूज हैं इस मोमेंट पे आके कि कौन सी University चूज करना बेस्ट रहेगा। तो अगर मैं अपना पर्सनल गाइडेंस दूं आप सभी को, तो मेरे अकॉर्डिंग अगर आप दिल्ली की किसी University में पढ़ना चाहते हो तो आपका कोर्स अगर कोई टेक्निकल है तो आपको जामिया लेना चाहिए। साथ ही आप अगर जनरल कोर्स वाले हो, जैसे कि B com, B A, B S C, ठीक है, तो इन कोर्सेज के लिए आपको अप्लाई करना चाहिए Jnu में या फिर Delhi University में। ये हो गई दिल्ली की बात। अगर आप यूपी में किसी University में एडमिशन लेना चाहते हो जो कि सेंट्रल हो और अंडर CUET में आपको एडमिशन मिले, तो BHU है आपकी टॉप पर, क्योंकि बनारस हिंदू University आप सभी ने सुना होगा जो कि बनारसी में है, वो टॉप की University है, सेंट्रल की है, तो आप उसमें ले सकते हो अगर आप यूपी में चाहते हो एडमिशन। साथ ही आप फिर अलीगढ़ मुस्लिम University में भी ले सकते हो। तो ये मेरे अकॉर्डिंग है। अगर आप इन University में चूज करना चाहो तो जैसे मैं खुद भी Delhi University से पास आउट हूं, तो वहां से आपको काफी ज्यादा एक्सपोजर मिलेगा, I am sure. और मैं इस चीज की गारंटी भी दे सकता हूं क्योंकि Delhi University अपने आप में ही काफी बड़ी एक University है और जो बेसिकली, अ, हर बार काफी सारे स्टूडेंट्स और एस्पिरेंट्स का, अ, एम रहता है कि किस University में जाना है, तो वो होता है Delhi University में। तो आप भी Delhi University को चूज करें या फिर आप Jnu को भी चूज कर सकते हैं और जामिया को भी अगर दिल्ली में आना चाहते हैं तो। सो ये पांच टॉप यूनिवर्सिटीज हैं जिनमें आपको कोई एक चूज करनी पड़ेगी जब आप एप्लीकेशन फॉर्म को फिल करेंगे अंडर CUET, जो कि सेकेंड ऑफ अप्रैल से शुरू हो रहा है। तो I hope आप सभी के जो डाउट्स थे अब दूर हो गए होंगे। और अगर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं दिया तो एक लाइक जरूर दें, अपने दोस्तों के साथ ज्यादा से ज्यादा इस वीडियो को शेयर करें। Thank you, God bless you all.